ओम शांती, 11 नवेंबर, आज के दिन का आपको स्वागत और तीपावली की आपको शिपकामनाए, एडवांस में ही, परमात्मा हमें कहते हैं कि हम साक्षी होकर के रहें और सारती होकर के रहें, तो यह जो त्योहरा आ रहा है, इसको भी हम एक साक्षी दृष्टा होकर के दे देखना इस ड्रामा को, इस दुनिया के ड्रामा को वह भी बहुत जरूरी है, और इसलिले परमात्मा कहते हैं कि सदा अपने को सारती और साक्षी समझ, दे भान से नियारे रहने वाले योग-योगत भवा, यह फायदा कब होता है इस कामें, जब हम साक्षी होते हैं और सार अगी भी है, फोन है, सब कुछ है, दान दौलत है, खाने पी निकले चीज़े हैं, यह मुझे डिफाइन नहीं करती हैं, इसके अधार पर आज हम दुनिया वालों ने एक दूसरे को उंचा देखना या नीचे देखना, या अमीर मनना ये करी मनना, यह सब कुछ बोला रहने वाले युग युगत भवा, युग युगत रहने की सरल विदी है, सदा अपने को सार्थी, कि मैं आत्मा इस शरीर रुपी रत को चलाने वाली सार्थी हैं, और इसके दौरा मैं जो भी कर्म कर रही हैं, उसका फ़र मुझे मिलेगा, और सक्षी समझ कर चलना, कि तन और तन की दुनिया वस्तुएं चीजों में अगर कुछ खराबी या कुछ बिगड़ भी आता है, तो भी उससे डिटाच हो जाना, इसका मुझे यह नहीं कि बिगड़ते रहे हैं, और आप बोलो है मैं तो डिटाच हो नहीं, हमें हमेशा राइट कर्म कर नहीं कि उसकी कर लेकिन अगर कुछ उसके बाद में जाकर कुछ बिगड़ जाता है, तो फिर साक्षी हो जाओ, इस रत को चलाने वाली हम आत्म सार्थी हैं, यह शरीर है, शरीर को चाय कुछ भी हो जाए, तो शरीर मैं नहीं हूँ तो मुझे कुछ नहीं हुआ, शरीर को हुआ है, तो मिलना है, और अपनी सहत को अच्छा रखना है, योग वियाम करके, लेकिन अगर फिर भी यह सब कुछ करते हुए, कुछ भी होता है, तो फिर साक्षी हो जाना है, यह स्मृति स्वता इस रत अत्वा दे से वा किसी भी प्रकार के देह भान से नियरा बना देती है, दे, दे बहुत सारी चीज़ा आ गई है, विस्तार खौतेज का, देभान नहीं तो सहज योग युक्त बन जाते और हर करम भी युक्ति युक्त होता है, अगर दे का विमान नहीं है मुझे, कि मैं फ़लाना हो वही, मैं जो कह रहा हूँ, वही राइट है, मैं बॉस हूँ, तो फिर हम योग युक्त हो करके, परमात्म से कनेक्ट हो करके, ताकि हम से कुछी बोरे करम नहीं हो जाए, और हर करम जो हता है, युक्ति युक्त होता है, जिसमें कि हम हर किसी को मिला के चलता है, अगर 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 दे किना बिमान होगा, तो I am right and everybody is wrong, ये युक्ति युक्त नहीं हुआ, स्वयम को सार्थी समझने से सर्व करमेंद्रियां अपने कंट्रोल में रहती है, मैं आत्म सार्थी हूँ, ये करमेंद्रियों का मलिक हूँ, ये करमेंद्रियों मुझे कंट्रोल नहीं करती है, मैं नको कंट्रोल करता हूँ, वे किसी भी करमेंद्री के वश नहीं हो सकते हैं यह बहुत बड़ी प्रैक्टिस है बहुत उची प्रैक्टिस है जो कि हम ब्रह्मकुमारी जिसमें हर दिन करते हैं और एक कदम है इस तरफ बढ़ रहे हैं जिससे कि हम करमींद्रे को वश्में करें ना कि उल्टा हो इसको कहा जाता है राज्युग विद्या जिसको क आप आकर के ब्रह्म कुमारी शुर्य विश्य दाल में सीख सकते हैं ओम शंदीज के साथ